नमस्कार, आप देख रहे हैं Kurukshetra, मैं हूं saurav sharma आपके साथ। स्वागत है आप सभी का। आज पूरे देश में इस बात की चर्चा हो रही है कि क्या हमारे देश का नाम औपचारिक तौर पर इंडिया से भारत किया जा रहा है, क्या मोदी सरकार इसे लेकर कोई फैसला करने जा रही है। अब सरकार आगे क्या करेगी ये तो आगे की ही बात है। इतना जरूर हुआ है कि G20 देशों के राष्ट्राध्यक्षों को 9 तारीख को राष्ट्रपति जो भोज देने वाले हैं, डिनर देने वाले हैं, उसके निमंत्रण पत्र पर लिखा है भारत के राष्ट्रपति, न कि इंडिया के राष्ट्रपति। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा है। अब चूंकि पिछले कुछ दिनों से यह सवाल बार बार पूछा जा रहा था कि सरकार आने वाले दिनों में क्या कोई बड़ा फैसला करने वाली है, one nation one election की भी बातें हो रही थी, इसलिए यह लगा कि कहीं यही वो बड़ा फैसला तो नहीं है जो प्रधानमंत्री मोदी करने वाले हैं। वैसे हमारे संविधान में भी लिखा है इंडिया that is Bharat, मतलब इंडिया यानी कि भारत। इसी में निहित है कि मूल शब्द तो भारत है। शायद ही कोई इस बात से ऐतराज करे कि हमारे देश का ऐतिहासिक नाम भारत ही है, इंडिया नाम विदेशियों का दिया हुआ है। अब जैसे ये खबर आई, पूरा का पूरा विपक्ष तरह तरह के बयान जारी करने लगा कि मोदी इंडिया गठबंधन से डर गए हैं, आखिर कहां कहां से इंडिया नाम हटाएंगे, मोदी ये सब इसलिए कर रहे हैं क्योंकि विपक्ष ने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रख लिया। भारत शब्द का इस्तेमाल करने पर विपक्ष इतना रिएक्ट क्यों कर रहा है? भारत नाम के इस्तेमाल से क्या ऐतराज हो सकता है? देश के नाम पर अब सियासत क्यों हो रही है? आज इसी पर देखिए Kurukshetra. पहले देखते हैं अलग अलग दलों की कुछ प्रतिक्रियाएं, कैसे इंडिया बनाम भारत की नई राजनीति हो रही है।
किसी पार्टियों का अलायंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे। देश तो 140 करोड़ लोगों का है, किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है। कल मान लीजिए इस इंडिया अलायंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया, तो फिर भारत भी बदल देंगे। फिर क्या भारत का नाम बीजेपी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे? इसलिए केवल बदल के रखा जा रहा है क्योंकि इंडिया अलायंस बन गया और बीजेपी को ये लग रहा है कि थोड़े बहुत 4 वोट इनके कम हो जाएंगे इंडिया अलायंस बनने से, तो वोट कम हो जाएंगे, इसलिए भारत का नाम बदल दो।
और हमारे नारे में भारत भी है और इंडिया भी है। मतलब जो नामकरण जो गठबंधन का हुआ है, इससे इतने ये लोग डरे हुए हैं कि नाम जो है बदल रहे हैं। बताइए, अब इंडिया नाम लेने में भी कतरा रहे हैं। किस बात का डर है भाई? We are proud to be Indian. हमें गर्व है कि हम भारत के लोग हैं, और आपको आज इंडिया का नाम लेने में जो है दिक्कत हो रहा है। कहां कहां से नाम हटाइएगा, कौन कौन पन्ने से नाम हटाइएगा? प्रधानमंत्री जी विदेश जाइएगा तो आपको लोग यही बुलाएंगे कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया।
कहां कहां से?
कांग्रेस का जो इंडिया अलायंस है वो अपना जगह में है। लोग दुकानें खोलता है, दुकान बंद भी हो जाता है। वो दुकान खुला है, दुकान बंद भी हो जाएगा। लेकिन जो भारत है, भारत चंद्र और सूरज जितना आपको लगता है ओल्ड है, जितना पुराना है, भारत भी इतना पुराना है। और भारत भी जब तक सान और सूरज रहेगा, भारत भी रहेगा।
हमारे मेहमान आज के प्रोग्राम के लिए जुड़ चुके हैं हमारे साथ। प्रेम शुक्ला जी भारतीय जनता पार्टी से हमारे साथ हैं। प्रेम जी स्वागत है आपका। चरण सिंह सांपरा साहब कांग्रेस पार्टी से हमारे मेहमान हैं। सांपरा साहब स्वागत है। ओम जी उपाध्याय जी डायरेक्टर ICHR हैं, स्वागत है ओम जी उपाध्याय जी आपका। अनुराग भदौरिया जी समाजवादी पार्टी से हमारे साथ हैं, अनुराग जी स्वागत है। कुलदीप कुमार जी आम आदमी पार्टी से, कुलदीप जी आपका बहुत स्वागत है। प्रेम शुक्ला जी, तमाम विपक्षी दल एक एक करके रिएक्शंस दे रहे हैं और सब ये कह रहे हैं कि बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी इंडिया गठबंधन से डर गए, इसलिए अब इंडिया का नाम लेने से भी कतरा रहे हैं। राष्ट्रपति ने जो न्योता भेजा है उस पर अभी केवल खबर इतनी है कि राष्ट्रपति के न्योते पर लिखा हुआ है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत, और इससे यह आंकलन लगाया जा रहा है कि आपकी सरकार नाम बदलने जा रही है भारत का, इंडिया से भारत करने जा रही है औपचारिक तौर पर। पहले तो यही बता दीजिए, इस खबर में कोई सच्चाई है क्या?
देखिए, भारत तो प्राचीन काल से भारत है। भारत भारत था, भारत है, भारत रहेगा। हाँ, कुछ लोगों को भारत से, भारतीयता से, भारतीय संस्कृति से विद्वेष का भाव है, इसलिए वो कभी रामचरितमानस को बिहार में गाली देते हैं क्योंकि भारतीयता का ग्रंथ है। फिर वो कभी जो है उत्तर प्रदेश जाते हैं, हिंदू धर्म को गाली देते हैं। फिर वो मुस्लिम लीग बनकर केरल में खड़े होते हैं और खड़े होकर वो हिंदुओं तुमको जो है मंदिरों के सामने फांसी पर लटकाएंगे। फिर हिंदू देवी देवताओं का अपमान जो है वो तमिलनाडु की इनकी जो इंडी अलायंस की सदस्य पार्टी, एक मुस्लिम पार्टी है, उसका नाम बहुत विचित्र सा है इसलिए मुझे स्मरण में नहीं है, वो जो है वो हिंदू देवी देवताओं का अपमान करती है। फिर जो है एक स्टालिन महोदय खड़े होते हैं और कहते हैं सनातन को साफ कर देना है। अब अगर जो भारत प्राचीन काल से भारत है और राष्ट्रपति के कार्ड में राष्ट्रपति का जो है वो भारत के राष्ट्रपति हैं ये कह दिया, तो अंग्रेजों द्वारा स्थापित पार्टी कांग्रेस के नेतृत्व का जो ये सनातन विरोधी, हिंदू विरोधी, भारत विरोधी, भारत के टुकड़े टुकड़े की कामना करने वाले लोग जो हैं वो इसको भी वितंडा खड़ा करने का एक अवसर मान रहे हैं।
तो कृपा करके समझ लें ये भारत है, इसी भारत को इंडिया कहा गया है और यही आपके संविधान में कहा है। इसलिए भारत के राष्ट्रपति के रूप में उनको निमंत्रण भेजना ये संविधान सम्मत है। इस पर आप किसी भी प्रकार का विवाद खड़ा करें तो आप अपनी भारत विरोधी जो आपकी सोच है उसको बेनकाब करने के अतिरिक्त कुछ नहीं कर रहे हैं।
जी नहीं, मैं फिर कहता हूं, देखिए भारत तो भारत था, भारत है, भारत रहेगा, इसमें कोई शक नहीं है। अब जैसे अरविंद केजरीवाल जी ने कहा कि भाई मैंने ये सुना है, जानकारी तो मेरे पास भी नहीं, लेकिन ऐसा सुना है उड़ता उड़ता कि ये सरकार देश का नाम बदलने वाली है, क्योंकि हमने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रख लिया तो इसलिए सब जगह से इंडिया हटा करके भारत करने वाली है।
जी जी जी
फिर वो आगे पूछ रहे हैं कल को हमने अगर भारत रख लिया गठबंधन का नाम तो आप क्या देश का नाम बीजेपी रख देंगे?
जी। <laughs> इतना जो है मूर्खतापूर्ण प्रश्न जो है वो श्रीमान अरविंद केजरीवाल ही पूछ सकते हैं। भारत इंडिया, भारत इंडिया, ये भारत ही है। कैसे बदल रहे नाम? भारत कह दिया तो नाम कैसे बदल दिया? नाम तो बदला गया, इंडिया कहा गया जो भारत को। अब भारत का नाम कैसे बदल दे रहे हैं मुझे बताइए? भारत है कि नहीं है ये? वो स्वयं को भारतीय मानते हैं कि नहीं मानते हैं? इसी भारत को कालांतर में इंडिया कहा गया, इस सत्य को स्वीकारते हैं कि नहीं स्वीकारते हैं? अगर आप किसी का मूल नाम ले लें तो नामांतरण कैसे हो जाता है? ये बुद्धिबल और चातुर्य आप कहां से ले आते हैं? किस मोहब्बत की दुकान में ये बुद्धिबल मिलता है मित्र? जरा ये सार्वजनिक कर दें।
नहीं तो इंडिया शब्द हटाने की तो कोई तैयारी नहीं है ना।
ये भारत है, ये इंडिया शब्द हटाना होगा तो उसकी प्रक्रिया संवैधानिक, अगर संविधान में भारत का नाम रखा हुआ है, भारत that is India, अब अगर वहां से निकालना है तो उसकी संवैधानिक प्रक्रिया होगी ना। कोई संवैधानिक प्रक्रिया प्रारंभ होती हुई दिखाई दी क्या?
जी
और जो है कौआ कान ले गया ले गया ले गया कर के चक्कर में जो है वो काहे चीख चिल्ला रहे हैं भाई? चूंकि आपको भारत और भारतीयता से नफरत है, इसलिए जैसे ही भारत लिख दिया आप इतना प्रताड़ित पीड़ित हो गए।
ठीक है, ठीक है।
कोई हिंदू कह दे आप पीड़ित प्रताड़ित हो जाते हैं, कोई सनातन की बात कर ले आप पीड़ित प्रताड़ित हो जाते हैं, कोई वेद का पुराण का मानस का नाम ले ले तो उनको पीड़ा हो जाती है।
अब जरा चलिए, अच्छा ठीक है, आपने कहा कि अगर कोई संवैधानिक प्रक्रिया शुरू होगी, अभी तो नहीं हो रही। आपने कहा कौवा कान ले गया वाली कहावत वाली बात दिखाई दे रही है विपक्ष के साथ। चरण सिंह सापरा साहब वो कह रहे हैं कि भाई एक निमंत्रण पत्र पर, राष्ट्रपति का निमंत्रण पत्र है, लिखा गया प्रेसिडेंट ऑफ भारत, तो भारत का नाम लिख देने से क्यों आपको ये लगा कि कुछ और होने जा रहा है?
सौरभ जी, उन्होंने केजरीवाल जी का नाम लिया, थोड़ा सा मुझे मौका दीजिएगा।
और अगर भारत लिख दिया तो इस पर इतना क्यों रिएक्ट करना?
देखिए सौरभ जी, भारत नाम से किसी को भी कोई तकलीफ नहीं है और खास करके कांग्रेस पार्टी को इसमें कोई भी इस तरह की प्रॉब्लम नहीं है। सवाल यह है कि हम भारतीय जनता पार्टी की जो नीतियां और नियत जो है इसका हम विरोध कर रहे हैं। आप देखिए चंद दिनों से क्या हो रहा है। इंडिया जो ये शब्द है ना, इसका एक खौफ भारतीय जनता पार्टी के मन में बैठ गया है और विपक्ष से नफरत करते करते ये इंडिया से नफरत करने लग गए हैं। विनाश काले विपरीत बुद्धि, रामधारी दिनकर जी की दो लाइनें याद आ रही हैं। जब नाश मनुज पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। और ये मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने अपने राजनीतिक हेतु सिद्ध करने के लिए राष्ट्रपति जी के ऑफिस का भी इस्तेमाल कर लिया। कार्ड पर वो भारत जो छपा है, ये इस्तेमाल उन्होंने अपना एजेंडा सेट करने के लिए किया है। और ठीक कहते थे सत्यपाल मलिक, जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया कि राष्ट्रपति जी के ऑफिस से अगर अपॉइंटमेंट चाहिए हो तो पहले पीएमओ अप्रूव करेगा, तब वो राष्ट्रपति का ऑफिस जो है वो अप्रूव करेगा। ये आज बात सिद्ध होती है। और सौरभ जी मुझे बताइए, जब आर्टिकल 1 में लिखा हुआ है तो फिर आप इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? आपने खुद वो आर्टिकल पढ़ के बता दिया, मैं दोहराना नहीं चाहता हूं। यानी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का यह अंदेशा है कि वो संविधान को बदलना चाहते हैं। ये परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का अपमान है। ये परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के साथ में वो 7 मेंबरी कमेटी जो थी जिसने संविधान रचा है, उसका अपमान है।
जी,
तो भारतीय जनता पार्टी डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का अपमान क्यों करना चाहती है? आप संविधान को बदलने की तरफ जा रहे हैं, ये खुलेआम नजर आ रहा है।
तो आपको लग रहा है कि ये इंडिया शब्द हटाने वाले हैं संविधान से?
संविधान के ऊपर आप नाम बदलने का प्रयास कर रहे हैं, ये खुलेआम नजर आ रहा है। ये बिल्कुल जिस तरह के काम हो रहे हैं, ये जो one nation one election की बातें करते हैं और ये जिस तरह से ये अभी ये भारत नाम को इंट्रोड्यूस ये करके एक नया शगुफा छोड़ रहे हैं, इससे सिद्ध होता है कि भारतीय जनता पार्टी की प्राथमिकताएं जो है वो गलत है।
ठीक है,
आज देश की प्राथमिकता क्या है?
अब ठीक सर, एक सेकंड सर इसी पर रहते हैं एक मिनट।
महंगाई, बेरोजगारी, हमारी अर्थव्यवस्था डगमगाती अर्थव्यवस्था।
सापरा साहब, अगर ये करने भी जा रहे हैं,
मेरी बात पूरी होने दीजिए।
जी
नहीं, मेरी बात पूरी होने दीजिए।
जी
इनकी जो प्राथमिकताएं हैं वो गलत है। देश की जनता की प्राथमिकताएं क्या है? महंगाई, बेरोजगारी, डगमगाती अर्थव्यवस्था, किसानों की एमएसपी, महिला उत्पीड़न, ये देश की प्राथमिकताएं हैं। और बीजेपी की प्राथमिकता क्या है? President of Bharat. BJP की प्राथमिकता क्या है? One nation one election. अरे जनता को पहले रोटी, कपड़ा और मकान, ये जो सस्ता मिलना चाहिए वो तो दिला दो।
ठीक है,
क्या one nation one election करने से या भारत प्रभावी रूप से रखने से क्या जो पेट्रोल 100 रुपए का है वो 30 रुपए हो जाएगा? क्या डीजल जो 98 रुपए है वो 35 रुपए हो जाएगा? क्या कर क्या रहे हैं? क्या खाने का तेल सस्ता हो जाएगा? क्या एलपीजी गैस और सस्ती हो जाएगी?
अच्छा सापरा साहब, अब ठीक है, अब ये नाम बदलें या ना बदलें, बाकी उससे ऐसा तो है नहीं कि दुनिया के सारे काम हो जाएंगे।
महाशय, आप जीवन आवश्यक वस्तुओं के भाव जो है वो कम करिए, महंगाई जो है वो कम करिए।
मैं ये पूछना चाह रहा हूं आपसे सापरा साहब,
84 करोड़ लोगों को आप मुफ्त राशन दे रहे हैं।
या अगर ये करने भी जा रहे हैं, अगर संविधान से इंडिया नाम हटाना भी लोग चाहते हैं, तो इसमें संविधान का या बाबा साहब का अपमान कैसे है?
बिल्कुल, ये बाबा साहब अंबेडकर का अपमान है। आप अगर आर्टिकल 1 को बदलना चाहते हो, जहां पर लिखा है India that is Bharat is union of states, अगर आप इस इंडिया शब्द को निकालना चाहते हो, और इंडिया कहां कहां से निकालोगे आप? गेटवे ऑफ इंडिया का इंडिया निकाल दोगे, इंडिया गेट का इंडिया निकाल दोगे, आईआईटी का, आईआईएम का, एम्स का, इसरो का, जिन्होंने चंद्रयान ऊपर भेजा, कहां कहां से इंडिया निकालोगे भाई? इंडियन नेवी का इंडिया निकाल दोगे, इंडियन आर्मी का निकाल दोगे, क्या करोगे क्या? ये भारतीय जनता पार्टी और narendra modi करना क्या चाहते हैं?
कहां कहां से निकालेंगे वो तो बाद की बात है सापरा साहब।
ये ध्यान भटकाना चाहते हैं, देश के मुख्य मुद्दों से ध्यान भटकाने का काम ये कर रहे हैं।
इंडिया that is Bharat, उसमें अगर केवल भारत रह जाएगा तो ये अपमान कैसे हो जाएगा देश का या बाबा साहब का? मैं ये समझना चाह रहा हूं आपसे।
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि ये देश की सरकार जो है ये पाखंड कर रही है, इनको देश की प्राथमिकता नहीं नजर आ रही है। ये पखंडिया अलायंस है, ये जो एनडीए है ये पाखंड, narendra modi जी के दोहरे मापदंड और पाखंड ये देश देख रहा है, ये दुनिया देख रही है। इसलिए कर्नाटका ये हारे हैं, इसीलिए हिमाचल ये हारे हैं
सौरभ जी, आपके प्रश्न का
चलिए अच्छा
और इसीलिए ये
उत्तर नहीं आएगा।
ठीक है, चलिए सर सापरा साहब चलिए ठीक है।
2024 हारेंगे। इनको नजर आ रहा है कि इंडिया समूह जो है वो इनके ऊपर भारी पड़ रहा है, इसीलिए ये बौखलाए हुए हैं।
वैसे तो ये जो उस लाइन को भी पढ़ें जो आपने बताया आर्टिकल 1, India that is Bharat, उसका भी मतलब यही निकलता है इंडिया जो कि भारत है, उसमें भी मूल शब्द तो भारत ही मालूम पड़ता है, तभी आपको एक किस्म का एक्सप्लेनेशन देना पड़ रहा है कि इंडिया वही है जिसको हम भारत कहते हैं। बहरहाल फिर भी आपको लगता है कि ऐसा करना ये संविधान का अपमान है, ये संविधान रचयिताओं का अपमान है। डॉक्टर ओमजी उपाध्याय इतिहासकार ही हैं, मैं इनसे एक बार पूछना चाहता हूं। मुझे बताइए सर कि अगर ये फैसला सरकार करने भी जा रही है, हमें नहीं पता कि करने जा रही है कि नहीं करने जा रही है, जो हुआ है मैं फिर रख देता हूं फॉर अ फैक्ट, केवल इतना ही हुआ है कि राष्ट्रपति के निमंत्रण कार्ड पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया है। तो मुझे बताइए अगर ये इंडिया शब्द हटा दिया जाए तो ये किसी किस्म से किसी का तिरस्कार या अपमान है?
देखिए, शब्द को लेकर जो बात है, एक तो ये मान के चलना चाहिए सौरभ जी कि हम कब तक अपने आप को भारत को या अपने आप को विदेशी चश्मे से देखते रहेंगे, हम कब तक उन्हीं के बनाए शब्दावली से, उन्हीं के शब्दों से अपने को नापते रहेंगे। देखिए, इंडिया शब्द नया नहीं है, बहुत प्राचीन है। मैं थोड़े से अगर आपकी परमिशन हो मैं इसके इतिहास पे जाऊं तो सबसे पहले हेरोडोटस अपनी हिस्टोरिया में इंडिया शब्द का ही प्रयोग करता है और इस भूभाग के लिए कहता है कि डेरियस II यहाँ का शासक था, जो बहुत बताता है कि पूर्व का सबसे फार ईस्ट का इनहेबिटेड क्षेत्र है, यहाँ की जनजातियों का, यहाँ की भाषा का, यहाँ के वैभव का बहुत ठीक तरीके से वर्णन करता है वो। उसके बाद मेगस्थनीज, उसके 200 साल बाद मेगस्थनीज अपनी इंडिका लिखता है। उसके बाद प्लिनी, स्ट्रैबो और टॉलेमी, ये सब इंडिया शब्द का प्रयोग कर रहे हैं इस टॉलेमी तो अपने जियोग्राफी में इंडिया शब्द अपने 8वें खंड में इंडिया शब्द ही प्रयोग कर रहा है। लेकिन उसके बाद फिर या बेहिस्तून का अभिलेख जिसमें हिंदू शब्द आया और उसका बाद में ग्रीक वर्जन इंडस बना और उससे इंडिया, इंडी और इंडिया निकल के आया। शब्द प्राचीन है, लेकिन बात यह है कि क्या हम उससे जुड़ते हैं और भारत के साथ जब उसकी तुलना करते हैं तो भारत शब्द हमारी आत्मा से, हमारी मिट्टी से, हमारा शब्द है। इसका केवल जो 4-5 कोनोटेशंस हैं, मैं देख रहा था कि india tv की टीम ने बहुत अच्छा रिसर्च किया है। उत्तरम यत् समुद्रस्य हिमाद्रैश्चैव दक्षिणम वर्षम तद् भारतम नाम भारती यत्र संतति, जो विष्णु पुराण चौथी शताब्दी में संकलित हो रहा है, उसमें इस पूरे भूभाग का विवरण देते हुए कि समुद्र के उत्तर और हिमालय के दक्षिण जो पूरा भूभाग है वो भारत है और इसकी संततियां भारतीय हैं, एक हैं। भारत शब्द ही आ रहा है, महाभारत में भारत शब्द आ रहा है। गायंती देवा किल गीत कानी धन्यास्तुते भारत भूमि भागे, ये विवरण आ रहा है। इस आत्मीयता के साथ, इस श्रद्धा के साथ, इस आस्था के साथ, इस भूमि के साथ हम अपने आप को जोड़ पा रहे हैं। ये जो लिगेसी है, ये जो हमारी परंपरा है, उसको बहुत सारी परिस्थितियां थी। 180 190 वर्ष के ब्रिटिश शासन के बाद जब उन्होंने अपना सारा प्रयास किया कि हमारे नॉलेज ट्रेडिशन के जड़ों पर प्रहार करके उसको तोड़ें, उसके बाद जो डिबेट्स हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, हरिविष्णु कामत से लेके हरगोविंद पंत, कमलापति त्रिपाठी जी, इन सबके जो डिबेट्स हैं उसको देखिए ना, उसमें कितना एट लेंथ डिबेट हुआ है। और बाद में इंडिया that is Bharat, यानी मूल तो भारत है जिसको हम अभी इंडिया कहने लगे हैं, इंडिया के रूप में जानने लगे हैं, ये आता है।
ठीक
तो इसलिए हमारी आत्मा तो भारत से ज्यादा जुड़ती है, इसमें कहीं से कोई संशय नहीं है। एक आम भारतीय की आत्मा वो भारत माता की ही जय कहता है, इंडिया माता की जय नहीं कहता। लेकिन प्रचलन में इंडिया शब्द भी है, वो 190-200 वर्षों का प्रभाव। और मैं तो कई बार कहता हूं कि मैकाले की जो 1835 की शिक्षा पद्धति है, उससे हम आज तक अपने को उस मकड़जाल से मुक्त नहीं कर पाए हैं, आज तक मुक्त नहीं हो पाए हैं।
जी।
जो 12 साल के परिश्रम से उसने मैकाले मिनट दिया था, उससे आजादी के 76 साल बाद भी हम अभी तक नहीं निकल पाए हैं। इसलिए ये सारा किस्सा यहीं आकर केंद्रित होता है। जी।
और अब आपने बड़ा एट लेंथ बताया कि भाई मूल तो भारत ही है और इससे कोई मेरे ख्याल से कोई भी इनकार नहीं करेगा। अब सवाल यह है कि आज जो हो रहा है क्या वो केवल राजनीति की वजह से हो रहा है? अगर आज ये नाम बदलने के बारे में चर्चा भी हो रही है तो विपक्ष का एक कहना कि क्योंकि इंडिया गठबंधन, इंडिया अलायंस विपक्ष का बन गया, तो उसका ये एक रिएक्शन है जो कि सरकार की तरफ से या बीजेपी की तरफ से हमको देखने को मिल रहा है। अभी आपने प्रेम शुक्ला जी के मुंह से इसका जवाब सुन लिया इस प्रश्न के उत्तर स्वरूप। मैं चाहूंगा एक बार जरा पहले कुलदीप कुमार जी बोल दें, क्योंकि अरविंद केजरीवाल जी का नाम पहले आया। कुलदीप जी।
देखिए सौरभ जी, मेरी आवाज़ आ रही है सौरभ जी?
जी आ रही है कुलदीप जी, बोलिए।
अच्छा देखिए, आज ये पूरे देश में स्पष्ट हो गया कि भारतीय जनता पार्टी बाबा साहब अंबेडकर से कितनी नफरत करती है, क्योंकि इनको पता है कि एक वंचित समुदाय से आने वाले व्यक्ति बाबा साहब अंबेडकर ने देश का संविधान लिखा और बड़ा दुर्भाग्य है कि आरएसएस का या भाजपा से जुड़ा हुआ, इनकी विचारधारा से जुड़ा हुआ व्यक्ति इस देश के लिए ना कोई किताब लिख पाया, ना इस देश की आज़ादी में अपना कोई योगदान दे पाया। हाँ, उन्होंने योगदान दिया तो इतना दिया कि अंग्रेजों से माफ़ी मांगी उन्होंने, बस इतना योगदान दिया बाकी। लेकिन आज ये उस संघ की विचारधारा को इन्होंने कहा, किसने कहा? अभी प्रेम शुक्ला जी बोल रहे थे, मोहन भागवत जी ने कहा कि इंडिया का नाम बदल देना चाहिए, भारत होना चाहिए। आपके एक सांसद ने पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा, और आज आप यहाँ पे बातें कर रहे हो कि किसने कहा, और अभी कुछ दिन बाद मुंह छुपाते हुए दिखोगे आप और बताते हुए दिखो कैसे हुआ प्रेम शुक्ला जी। तो इसलिए इतने नादान बच्चे मत बनो, ये आपको पूरी जानकारी है कि इंडिया का नाम बदल के भारत किया जा रहा है। और ये बाबा साहब अंबेडकर का जो लिखा हुआ संविधान की धारा 1 है, उसमें ये लिखा गया है क्लियर कट, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये उसमें क्लियर कट लिखा गया है।
इंडिया का नाम बदल के भारत किया जा रहा है, सोचिए इसका नाम इंडिया था इनकी दृष्टि में।
इंडिया का नाम, इंडिया मीन्स भारत है और भारत Means India है, और इसलिए हमने कहा है कि जुड़ेगा भारत, जुड़ेगा भारत और जीतेगा भारत।
Point to be noted. केजरीवाल की जानकारी में इंडिया इसका मूल नाम है।
ये जुड़ेगा भारत और जीतेगा जो,
नहीं, केजरीवाल की पार्टी ये मानती कि इसका मूल नाम इंडिया है, इस देश का मूल नाम इंडिया ऐसा केजरीवाल का मानना है।
हाँ, जो बाबा साहब का संविधान कहता है इंडिया मीन्स भारत और भारत मीन्स इंडिया, ये तो मैं थोड़ी कह रहा हूं, तो बाबा साहब का संविधान कहता है, बाबा साहब का संविधान कहता है।
इंडिया मीन्स भारत कहता है संविधान, कहां से पढ़ के आए मित्र?
हाँ, अरे पता नहीं आपने कहा,
इंडिया मीन्स भारत का है, इंडिया मीन्स भारत का है, इंडिया मीन्स भारत का है।
मैंने कहा
फिर मैं आपसे पूछ रहा हूं क्या कहा है?
कि भारत, मैंने कहा,
India that is Bharat,
मैं बताया था ना, मेरे India that is Bharat shall be union of states, India that is Bharat shall be union of state, ये कहा है संविधान ने।
India means Bharat नहीं है। yes, तो भारत है ना, तो मूल क्या है? मूल क्या है?
तो सुनिए, आप फिर बताइए ना, आप फिर बताइए, तो इंडिया आप हटाने जा रहे नहीं जा रहे बताइए।
मूल क्या है? मूल क्या है? उस संविधान के अनुसार मूल क्या है?
अरे मूल छोड़ दीजिए, शाइनिंग
उस संविधान के अनुसार मूल क्या है?
अच्छा प्रेम शुक्ला जी
इंडिया कौन सा मूल
नहीं, उस क्यों
एक मिनट, आप जो
था, मेक इन इंडिया कौन
छोड़ दे,
जानना चाह रहे थे, चलिए उन्होंने भूल सुधार कर ली।
सा मील था, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन सा मूल है,
इंडिया
क्यों छोड़ दे?
election ऑफ इंडिया कौन सा मूल है, All India Institute of Medical Science कौन सा वो है, आईआईटी कौन सा मूल है, बताइए।
that is Bharat लिखा है, कुलदीप जी ने भी पढ़ के बता दिया।
अरे आज इतनी नफरत कर रहे हो इंडिया से आप, बाबा साहब अम्बेडकर संविधान से इतनी नफरत कर रहे हो कि नफरत का स्तर तुम्हारा इतना चला
कुलदीप कुमार जी एक
बाबा
गया कि आज तुम
मिनट, कुलदीप कुमार
साहब अम्बेडकर संविधान से
संविधान को बदलने तक पे आ
जी एक
नफरत कैसे हो गई जरा
गए।
सेकेंड, कुलदीप
बताइएगा।
आज आप संविधान को बदलने तक पे आ गए।
कुमार जी, आप बार बार कह रहे हैं बाबा साहब का इतना अपमान किया जा रहा है, देश का नाम सुनिए सर, इस देश का नाम बाबा साहब ने नहीं रखा था, ना उन्होंने इंडिया इंडिया शब्द दिया था, ना उन्होंने भारत शब्द दिया था, इसलिए उसमें लिखा हुआ है
ये बाबा साहब अम्बेडकर के संविधान का अपमान कैसे होगा जरा बताइएगा।
देखिए लेकिन देखिए देखिए नहीं नहीं देखिए,
इंडिया that is Bharat, उसमें मूल भारत ही, ये बात सही है, इंडिया जो कि भारत है।
चलिए चलिए देखिए, ये
दूसरी बात, उनके दिए हुए संविधान के अंदर तो 103 संशोधन हो चुके हैं,
देखिए मैं सौरभ जी, जो संविधान की धारा 1 है वो ये कहती है कि India that is Bharat shall be union of state, ये आप मानते हैं, ये कहती है।
फिर तो हर बार अपमान हुआ बाबा साहब का। जी
पहली बात ये। दूसरी बात ये कि अभी मोदी जी की आर्थिक सलाहकार समिति के अध्यक्ष विवेक दोबराय ने ये अपना आर्टिकल दिया मिंट अखबार में कि भारत के संविधान को बदलना चाहिए,
लंबा लंबा सब बोल
ठीक है,
इससे औपनिवेशिकता की बू आती है।
बात है, 20 मिनट वेट करना, तो हम लोग को 20 मिनट बाद ही जोड़ा पड़ रहा है, फिर वो लगेगा कि
तो ये तो शुरुआत है, ये तो शुरुआत है बाबा साहब के संविधान को बदलने की, क्योंकि वो संविधान सबको बराबरी का अधिकार देता है, दलितों को, पिछड़ों को, महिलाओं को,
जो मोमेंटम खत्म होता है ना बोलने का।
चलिए
अल्पसंख्यकों
बोला सबको
ठीक।
को बराबरी का अधिकार देता है वो।
कुलदीप जी, मुझे एक ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा। मैं इसके बाद अनुराग भदौरिया साहब आपके साथ शुरुआत करूंगा।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी की जो मानसिकता है, जो दलित विरोधी मानसिकता है, आज उसको
आपने कहा कि यह सिर्फ शुरुआत है
गलत बात है ना,
दिखाया जा रहा है
और इससे हमको यह
20 मिनट बैठाने के बाद
पूरे देश भर के अंदर।
इशारा मिल रहा है कि भारतीय जनता पार्टी मूल स्वरूप में जो हम संविधान देख रहे हैं इसको बदलना चाहती है या अपने अपने राज को कायम रखने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है, जैसा विपक्ष बार बार कहता है, और उसके लिए संविधान को कोई संविधान की मूल भावना को खत्म करना पड़े उससे भी हिचकिचाएगी नहीं।
ब्रेक ले लेंगे। एक
एक छोटा सा ब्रेक लेकर हम वापस लौटते हैं। आपने देखा नाम राष्ट्रपति की चिट्ठी में नाम में इंडिया की जगह भारत लिखने पर बात अब कहां से कहां बढ़ दी जा रही है। जब लौटते हैं आप देखते रहिए Kurukshetra. स्वागत है, आप देख रहे हैं Kurukshetra. क्या मोदी सरकार भारत के संविधान से इंडिया शब्द हटाना चाहती है, इसको लेकर के आज देश भर में चर्चा चल रही है। विपक्ष की तरफ से भी तमाम तरीके के बयान आ रहे हैं। अनुराग भदौरिया साहब के पास चलना चाहते हैं। अनुराग जी, आप कैसे देख रहे हैं अभी तक जो कुछ भी बातें सुनने को मिली उसके आधार पर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की परेशानी ये है कि जैसे ही इंडिया गठबंधन बना, अब उन्हें लगा कि इंडिया गठबंधन बन गया, क्योंकि हम तो मुद्दों पे चर्चा करते नहीं थे, इंडिया गठबंधन मुद्दों पे चर्चा कर रहा है, भारत की जनता उसको पसंद कर रही है, तो उनके पेट में खलबली मच गई, परेशानी, नींद उड़ गई। अब वो सोचने लगे कि इसको कैसे डिस्टर्ब किया जाए, कहां से कुछ रास्ता निकालें, क्योंकि इनकी दिक्कत ये नहीं है, क्योंकि ये मूल मुद्दों पे बात नहीं करना चाहते, मूल मुद्दों से भागते हैं। तो मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि मणिपुर की बेटी के साथ अन्याय हो रहा था तो भारत की बेटी भी थी, इंडिया की भी बेटी थी, तब आप चुप क्यों थे भैया? तब आप क्या सोच रहे थे, कहां की बेटी है वो? जो पहलवान यहाँ पे महिलाएं धरने पे बैठी थी वो इंडिया की बेटी थी, भारत की बेटी थी, तब आप क्यों नहीं बोले? तब आपकी संस्कृति कहाँ चले गई? तब आपका मूल भाव कहाँ चला गया? वो तो भारत माता होती है बेटी, बेटी देश की भारत माता है, और आप उन्हीं के सम्मान के लिए आप नहीं बोले, चुप, भारतीय जनता पार्टी चुप मार गई। इनकी दिक्कत यह है कि इनके खिलाफ कोई चीज हो जाए तो वो देश से जोड़ देते हैं। जब किसान इनके खिलाफ धरने पर बैठा था तो उनको कहने लगे खालिस्तानी पाकिस्तानी है। प्रबुद्ध वर्ग समाज का जब इनके खिलाफ बोलने लगा तो कहते हैं अर्बन नक्सल है। जब युवा अपनी महंगाई बेरोजगारी के लिए इनके खिलाफ हल्ला बोलने लगा तो कहने लगे ये टुकड़े टुकड़े गैंग है। अब जब इंडिया गठबंधन हुआ, इनके खिलाफ हुआ इंडिया गठबंधन, तब कहने लगे इंडिया और भारत की बात करने लगे। अरे भारत और इंडिया, हम दोनों, हमने बोला, हमारा स्लोगन यही है, भारत जुड़ेगा इंडिया जीतेगा। लेकिन आप करोगे क्या? अगर हम कल भारत नाम रख देंगे तो क्या भारत बदल दोगे आप?
अगर हमारे गठबंधन का नाम भारत हो जाता तो लगता कल आप भारत बदलने की बात करने लगते। ये भारतीय जनता पार्टी के साथ समस्या बहुत बड़ी हो चुकी है। ये कहते हैं ना, इनकी परेशानी इतनी हो चुकी है कि इनको ये नहीं पता चल रहा है तो जाएं तो जाएं कहां। इसलिए मैं इनको एक राय देता हूं, अगर आपने महंगाई, बेरोजगारी, किसान, महिलाओं की समस्या पे, युवाओं की समस्या पे आप बात की होती, देश की अर्थव्यवस्था पे बात की होती, तो आप इतने परेशान नहीं होते, आपको इतनी हड़बड़ाहट नहीं होती।
जी
आज आप हर तरह से परेशान हैं, लेकिन आपकी परेशानी खाली एक ही है, वो हल जनता ने तय कर लिया है कि आपको 2024 में सत्ता से हटा देगी, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। और आप इतने दिन तक भारत की बात नहीं कर पाए, जैसे इंडिया गठबंधन हुआ आपको भारत याद आ गया। और आप इसके पहले क्या करते थे, digital India, make in India, rising India, तब तो आपको इंडिया बड़ा क्या बड़ा पसंद आ रहा था इंडिया।
ठीक है,
और आपके ही नेता बीजेपी के चुनाव में क्या बोल रहे थे, vote for India, vote for India. अब चूंकि हमने इंडिया गठबंधन बना लिया तो आपको इंडिया से दिक्कत हो गई। कमाल के लोग हैं, आपको लोकतंत्र में यकीन ही नहीं है।
ठीक है,
आप विपक्ष का कोई नेता अगर गठबंधन बनाता है तो गठबंधन से दिक्कत।
जवाब लेते हैं एक मिनट भदौरिया साहब, जवाब एक मिनट बोलिए प्रेम शुक्ला जी।
एक मिनट, नेता अगर आपके खिलाफ बोलता है तो उसके खिलाफ एजेंसी काम कर, एक मिनट सुनो, नहीं हम ज्यादा नहीं, 2 सेकेंड और लेंगे।
जी, अब शांत हो जाएं तो मैं
अगर इनके खिलाफ अगर विपक्ष का नेता आवाज उठाता है तो उसके ऊपर एजेंसीज लगा देते हैं।
अच्छा चलिए बोलिए।
अगर इनके खिलाफ बात, अगर इनके साथ आ जाता है तो वो उसके ऊपर जो करप्शन का आरोप लगाते हैं वो खत्म हो जाता है। परिवारवाद की बात करते थे, परिवारवाद इनके साथ आने के बाद वो पार्टी परिवारवाद नहीं रहती है, इनसे दूर रहो तो परिवारवादी हो जाती है।
अच्छा चलिए ठीक है सर, एक एक करके बात करते हैं।
अरे कमाल है भैया, आपके खिलाफ जो बोलता है उससे आप परेशान क्यों होते हैं?
अभी आपने इंडिया पर इतना कुछ बोला, जरा प्रेम शुक्ला जी का जवाब आ जाए उस पर। आज देखिए एक और विपक्ष के नेता ने प्रेम शुक्ला जी ये भी कहा कि आप हर चीज रिएक्शन में करते हैं जो विपक्ष करता है।
जी
इंडिया नाम रख लिया तो इंडिया से प्रॉब्लम हो गई है। उन्होंने तो कहा हम तो खाना भी खाते हैं, सांस भी लेते हैं, ये सब करना मत छोड़ दीजिएगा।
जी, वो अपने लिए कह रहे होंगे, क्योंकि जो भारत, अगर भारत का नाम भारत है तो उसको इंडिया कहने के लिए इतना जिद किए पड़े हैं, तो कल नाक से सांस लेते हैं उसको कोई नाक कह देगा, नोज नहीं कहेगा तो सांस लेना बंद कर देंगे वो। ये जो है ये कांग्रेसी मानसिकता है, ये भारतीय जनता पार्टी की मानसिकता नहीं है, ये कांग्रेसी मानसिकता। और श्रीमान भदौरिया जी से तो आप कोई भी प्रश्न पूछ लीजिए, ये 2019 से लेकर 2024 तक के किसी भी समय की आप डिबेट इनकी सुन लीजिए,
भारतीय जनता पार्टी की मानसिकता क्या है बता दीजिए। सिर्फ विरोध करना नहीं, देश की समस्याओं पे बात नहीं करना, ये भारतीय जनता
बावन साल
जी भदौरिया
पार्टी की
इनका
से तिरंगा नहीं लगाना,
साहब सुन
एक रटा
मानसिकता है।
लीजिए,
तो चलिए
रटा बयान है।
इनकी
आप बोलिए,
ये भदौरिया साहब
मानसिकता ही है।
आप बोलिए, नहीं 2
आ गए,
सर,
भारत के
सेकंड,
एक एक
संविधान को
अब इनको सुन रहा था मैं
करके प्लीज बात करें,
आप बोलिए
शांति हो
बदलना इनकी
भारत
अभी तक हम एक एक करके ही बात कर रहे
मानसिकता ही है।
जीतेगा इंडिया
थे। जरा
अब
जीतेगा,
प्रेम शुक्ला
अंग्रेजों से माफी
भदौरिया
बोलिए
मांगना इनकी मानसिकता
जी जो बात कर रहे हैं उनकी बात
भारत
ही है।
आ जाए, फिर बाकी लोग इंतजार कर रहे हैं।
जीतेगा इंडिया जीतेगा, दोनों स्लोगन दीजिए एक साथ। अरे अभी पता चल जाएगा सौरभ जी, अभी पता चल जाएगा।
जी शांत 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 शांत, आराम से शांत हो जाए, शांत
इनसे बोलिए कि भारत जीतेगा इंडिया जीतेगा, बोले आप, ये बोलिए ना, भारत जीतेगा इंडिया जीतेगा, इंडिया जीतेगा भारत जीतेगा, बोलिए आप, बोलिए आप, बोलिए ना आप।
शांत हो जाए, शांत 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 हो जाए। अच्छा, अब कुछ देर शोर मचा लें आप।
हम तो बोल रहे हैं ना भारत जीतेगा, गर्व से बोल रहे हैं,
सौरभ जी कितनी देर इनसे शोर मचवाने
अच्छा भदौरिया
इंडिया जीतेगा,
वाले
जी, आप
गर्व से बोल रहे हैं।
हैं आप?
जरा उनको
तो मैं शांत रहता हूँ।
आप भी बोलिए, चलिए आप बोलिए।
बोलने तो दीजिए, तब कुछ बोलेंगे ना।
अभी आपकी संस्कृति कहां चली गई, अभी संस्कार कहां चले गए, अब क्या दिक्कत हो गई?
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
बोलिए आप, भारत जीतेगा इंडिया जीतेगा,
देखिए इसको, ये सपा का हल्ला
अच्छा देखिए,
भारत जुड़ेगा इंडिया जीतेगा,
बोल है, ये
बोलने दीजिए भदौरिया जी।
भारत आगे
हल्ला मचाओ,
अच्छा प्लीज, अब मैं दोबारा
बढ़ेगा इंडिया आगे
कोई
आऊंगा ना आपके पास, तब
बढ़ेगा।
तर्क वर्क की कोई
बोलिए आप।
आप अपनी बात और कहिएगा प्लीज।
आवश्यकता नहीं है।
अब बोलिए प्रेम शुक्ला जी।
अरे नहीं, माने इनकी दिक्कत यह है कि ये हम अगर बोल दिया कि भारत जीतेगा तो भारत जीतेगा भी नहीं बोल पाएंगे,
नहीं, लोग जो है, देखिए मैं श्रोताओं के
अच्छा ठीक है,
हमने बोल दिया इंडिया जीतेगा तो इंडिया जीतेगा भी नहीं बोल
बीच रहने वाला सामान्य व्यक्ति,
अच्छा ठीक है, ठीक भदौरिया जी, ओके प्लीज,
पाएंगे। ये समस्या भारतीय जनता पार्टी के साथ हो गई है कि विपक्ष जो बोल देगा उसके विरोध में करना है,
मैं
ठीक है।
उसके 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 ठीक विरोध करना है।
आ रहा हूं,
हम भारत बोल देंगे तो भारत का विरोध करेंगे, हम इंडिया बोल देंगे तो इंडिया का विरोध करेंगे।
प्रेम जी की आवाज है,
अगर हम आपका नाम ले देंगे शुक्ला जी तो कहीं
बोलिए प्रेम शुक्ला जी।
देखिए
शुक्ला जी का विरोध ना हो जाए कि उन्होंने शुक्ला जी का नाम क्यों ले दिया विपक्ष ने, तो वो शुक्ला जी का विरोध।
जब जरा आवाज उनकी कम हो भाई, देखिए मैं तो मछली बाजार में आया नहीं हूं।
हाँ बोलिए बोलिए प्लीज,
एक अत्यंत सम्मानित, निष्पक्ष और आदरणीय प्रस्तोता के कार्यक्रम में प्रस्तुत हुआ हूं, तो मुझे ये अपेक्षा नहीं कि इस तरह से हल्ला बोल होता रहेगा। आदरणीय भदौरिया जी के बारे में लोग कहते हैं, श्रोताओं के बीच में रहता हूं, आदरणीय भदौरिया जी तो अभिजात वर्ग के बड़े आदमी हैं, मैं छोटा आदमी हूं, तो लोग कहते हैं कि हरे कुर्ते वाले जनाब जो हैं, ये इनसे रोज चाहे जो प्रश्न पूछो एक ही जवाब देते हैं। आप ये बताइए ना कि भारत जो है ये मूल नाम है कि नहीं? इंडिया के साथ अगर भारत नहीं कहा गया या इंडिया के बिना भारत कह दिया गया तो इतना बड़ा जो है क्या हंगामा हो गया कि आसमान फट गया। ये मुद्दा कौन बना रहा है? ये मुद्दा कांग्रेस बना रही है ना कि इसको भारत क्यों कह दिया। यानी जो भारत that is India है, पचासों निमंत्रण ऐसे हैं जिसमें सिर्फ इंडिया जाता है। एक निमंत्रण की इनके पास प्रति है जिसमें राष्ट्रपति भारत सरकार, उसका जो है भारत के राष्ट्रपति के तौर पर निमंत्रण पत्रिका में नाम छपा है।
आ रहा हूं साहब साहब।
इस पर जो है इतना क्यों नाराज हो जाना? ये मैकाले की संतानों की असहिष्णुता समझ से परे है।
नहीं, क्योंकि अभी तक होता नहीं था ना प्रेम शुक्ला जी, इसीलिए इस बार ये लगा कि कुछ अलग हुआ है
सौरभ जी आप भी भारत टीवी कर लीजिए इसको।
नहीं, सब चीजें पहली बार ही कभी न कभी होती हैं।
हाँ, india tv हटा के भारत टीवी बनाइए आप
भारत स्वतंत्र भी कभी एक ही बार हुआ ना,
सौरभ जी भारत टीवी कर
सौरभ जी, आप
भारत का संविधान भी
लीजिए इसको, आप शुक्ला जी ये कह
बोलना पड़ेगा भारत
एक ही बार
रहे हैं
टीवी, आपका
बना ना। अब देखिए फिर
अभी चला दीजिए भारत टीवी के
टीवी का नाम ही बदल जाएगा।
चिल्लम चिल्ली की बहस नहीं करता मैं।
जी। अच्छा ठीक है
अब देखिए आप, इन्होंने दो प्रवक्ताओं ने, एक कुलदीप कुमार जी ने और एक चरण सिंह सप्रा जी ने कहा कि बाबा साहब आम्बेडकर का अपमान हो गया। साहब, संविधान संशोधन करना किसी भी संविधान निर्माता का या संविधान सभा का अपमान नहीं होता। डॉक्टर साहब बाबा साहब आम्बेडकर ने जब संविधान सभा को संविधान समर्पित किया भारत का, तो उसमें जो उनका वक्तव्य है प्रस्तावना में, उस वक्तव्य में भी इसका जिक्र है कि संविधान संशोधन होंगे। और डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर के अपमान की जहां बात है, सर्वाधिक अपमान पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया। डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर की असहमत हुई इसी संसद में, वो त्यागपत्र देकर अपना वक्तव्य रखना चाहते थे, उनको वक्तव्य रखने की अनुमति सरकार ने नहीं दी, उनको सदन से बाहर रखना पड़ा, उनको दो दो बार चुनाव हराए गए।
जी,
आदरणीय डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर का जो है देहावसान दिल्ली में हुआ, उनका दिल्ली में स्मारक ना बनाना पड़े, आनन फानन में उनका पार्थिव जो है किस तरह से मुंबई भेजा गया। दादा साहेब रूपो तो एक बड़े नेता इस देश के हुए हैं, डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर के साथी रहे हैं, उन्होंने बाकायदा इसका वर्णन लिखा है और कैसे जो है उनके आनन फानन में उनका अंतिम संस्कार किया गया।
ठीक है प्रेम शुक्ला जी,
उनके जो पंच जो उनके स्मृतियां थी उसको सहेजा किसने?
इंदू मिल को बाबा साहब आम्बेडकर का स्मारक किसने बनाया? भारतीय जनता पार्टी ने बनाया।
अच्छा चलिए ठीक है, सापरा साहब के पास जाना चाहता हूं।
लंदन स्थित उनके आवास को स्मारक का स्वरूप किसने दिया?
वही सवाल जो मैंने आपसे किया था, प्रेम शुक्ला जी ने पूछा कि संविधान अगर इस विषय पर आगे जाकर संविधान का संशोधन होता भी है तो कैसे अपमान हो गया बाबा साहब का या संविधान निर्माताओं का?
हमने दिया। ये डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर का बारंबार अपमान आपने किया है।
नहीं देखिए, इनका एक हिडन एजेंडा है, ये संशोधन तक नहीं रुकेंगे। अभी इन प्रधानमंत्री कार्यालय के जो डेबरे हैं उनकी बात अभी आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता ने की है कि किस तरह से उन्होंने मंशा जताई है कि संविधान ही बदलना पड़ेगा, ये संविधान आउटडेटेड हो गया, इस तरह से उन्होंने अंदेशा जताया है। तो ये इनका एक हिडन एजेंडा है जो धीरे धीरे एक्सपोज हो रहा है। बहरहाल हमें भारत नाम से कोई विरोध नहीं है, हमारा तो स्लोगन है जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया, जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया। हम तो खुद कहते हैं। और ये भारत माता की जय जो है, ये स्लोगन कब उत्पन्न हुआ?
जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया, जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया, जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया।
आजादी के संग्राम में हुआ ना, ये कोई भारतीय जनता पार्टी ने नहीं किया, ये कांग्रेस के नेताओं ने। अभी शांत रहिए, ये हाँ सुनिए, ये कांग्रेस
आप ही के साथ ही बोल रहे हैं समाजवादी पार्टी वाले।
सापरा जी, सापरा जी, सापरा जी,
के उन नेताओं ने ये स्लोगन दिया है जिन्होंने अपनी अपनी छाती पर गोलियां खाई या अपनी पीठ पर डंडे खाए या छाती पर डंडे खाए हैं। ये तो आंदोलन के अंदर अंग्रेजों के साथ में थे, इनको क्या पता कि भारत माता की जय क्या होता है। तो खैर उसको भी मैं छोड़ता हूं।
मुझे उत्तर देने का अवसर दीजिएगा।
मुझे ये बताएं कि आपने जो लेटरेड है वो प्रेसिडेंट ऑफ भारत है, वो भारतीय राष्ट्रपति क्यों नहीं है?
सौरभ जी,
भारतीय राष्ट्रपति भी हो सकता था, इस तरह से भी हो, हिंदी करना तो पूरा हिंदी अनुवाद उसका हो सकता था। और फिर राष्ट्रपति का आप अगर ट्विटर हैंडल देखेंगे, उनका जो एक्स हैंडल है वो देखेंगे तो वो अभी भी है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। क्या उसको भी बदलेंगे? या फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो ट्विटर हैंडल है उसको भी बदलेंगे? यानी जो Khelo India, digital India, make in India, startup India, ये तमाम सारी चीजें थी। आप करें तो चमत्कार, हम कुछ कह दें तो गुनेगार, इस तरह से ये देश चलेगा। तो ये तमाम सारी चीजें हैं, ये भारतीय जनता पार्टी का हिडन एजेंडा है, वो धीरे धीरे एक्सपोज हो रहा है।
जी ठीक है,
इससे पहले 2015 में कोर्ट में भी गया था ना मामला, किसी ने पीआईएल किया था, लेकिन कोर्ट ने भी उसको रिजेक्ट किया कि ये बदल नहीं हो सकता है।
सौरभ जी, 10 सेकंड दीजिएगा मुझे।
तो भारतीय जनता पार्टी का ये हिडन एजेंडा है जो धीरे धीरे सामने आ रहा है।
एक बार कुलदीप कुमार जी कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर आप एक साथ जवाब दे दीजिएगा प्रेम जी। जी बोलिए।
सौरभ जी देखिए, 2014 में एक पीआईएल फाइल हुई थी और उसके जवाब में जो सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से पूछा तो भाजपा की सरकार केंद्र में थी और इनका दोगलापन देखिए, इन्होंने उस समय कहा कि संविधान निर्माताओं ने अगर इसका नाम ही रखा है तो कुछ सोच समझ के रखा होगा, इसलिए इसे बदलने की आवश्यकता नहीं है। मैं नहीं कह रहा हूं, ये कोर्ट के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने कहा, केंद्र सरकार ने कहा। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि अब तो तैयार हो जाए देशवासी, अगर इंडिया शब्द हटेगा तो तीसरी नोटबंदी भी देश में होने जा रही है, यानी कि अब नोट भी बंद होंगे और लोग फिर लंबी लंबी लाइनों में लगेंगे, लोगों के वोटर कार्ड चेंज होंगे, आधार कार्ड चेंज होंगे, पासपोर्ट चेंज होंगे। मतलब मोदी जी ने 9 सालों में देश के लिए कुछ किया तो नहीं है, ना महंगाई हटाई, ना बेरोजगारी हटाई, ना पक्का मकान दिया, काम कुछ नहीं किया, लेकिन लोगों को लाइन में लगाने की तैयारी है। बस नाम बदलो की राजनीति करो, और देश को गर्त में डालने का काम करो, महंगाई पे बात मत करो, बेरोजगारी पे बात मत करो।
चलिए इस पर एक बार जरा डॉक्टर ओम जी हमको बता सकते हैं।
और लेकिन इतनी तानाशाही, इतनी गुंडागर्दी, मतलब मोदी जी इतने बौखला गए बेचारे कि इंडिया अलायंस का नाम आ गया तो उन्होंने
ठीक है कुलदीप कुमार जी, आपकी बात का जवाब प्रेम शुक्ला जी से लेता हूं मैं।
कुलदीप जी,
इंडिया ही हटा दिया, हटाने तैयारी करी संविधान से।
अच्छा ठीक है, ओ डॉक्टर ओम जी जरा ये
वाह जी वाह।
कुलदीप जी, कुलदीप जी,
बताइएगा कि अभी कोई हमें ऐसे उदाहरण देखने को मिलते हैं कि कुछ, जी मैं आऊंगा भदौरिया साहब, कि देशों ने अपने नाम बदल करके आज जो भी मॉडर्न टाइम्स में उनका नाम है उसको बदल करके कोई और नाम रखा हो, या जो
कुलदीप जी, नहीं, कुलदीप जी को बोल रहा हूं, इंडिया।
हाँ भदौरिया जी,
कुछ भी पुराने वक्त में जिस नाम से किसी देश को जाना जाता रहा हो वो नाम रख लिया हो।
मैं कह रहा हूं जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया, जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया।
जी, ऐसा बहुत सारा, टर्की जो है तुर्की हो गया, बर्मा और म्यांमार की कहानी हमारे सामने है, ऐसे बहुत सारे देश है। देखिए, अपने से जुड़ना ये सही है कि मैं बार बार ये मानता हूं कि दिमाग का, मस्तिष्क का विऔपनिवेशीकरण बहुत जरूरी है सौरभ जी, और वो आम जनमानस के स्तर पे आज हम 76 साल बाद भी आज़ादी के क्यों नहीं निकल पा रहे हैं उस व्यामोह से, उस माया जाल से जो अंग्रेजों के इंटेलेक्ट ने हमारे लिए इम्प्लांट किया था, हमारे लिए उसको एक जाल की तरह से फैलाया था।
नहीं देखिए, बार बार ये कहा जा रहा है ना कि ये तो संविधान जिन्होंने
देखिए, प्रश्न इंडिया या भारत का नहीं है, प्रश्न अपने
नहीं,
बनाया उनका
मूल से।
मैं इनका उत्तर देना चाहूंगा उपाध्याय जी का।
अपमान है। मैं आप ही की बात को आगे करता हूं, ये काम तो फिर 47, ये बात जब हमको संविधान मिला तब हो जाना चाहिए था।
नहीं, उपाध्याय जी का मैं उत्तर देना चाहूंगा सौरभ जी।
जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, वहां पे 17 सितंबर 1949 को 2 दिन तक लगातार उसके बाद कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट्स हैं। हरिविष्णु कामत साहब, सेठ गोविंद दास जी, कमलापति त्रिपाठी जी और हरगोविंद पंत जी, ये जो डिबेट है इसको एक बार आप देखिए ना, इसको पढ़िए, कितना एट लेंथ डिबेट हुआ है। और कम से कम इसमें 2 लोग तो एकदम एडमेंट थे कि केवल भारत नाम जाना चाहिए, भारत के अलावा और कोई नाम नहीं स्वीकार था उनको। लेकिन बाद में जो सहमति बनी कि ठीक है, इंडिया नाम उस समय रूढ़ था, प्रचलन में था, लगातार उस नाम से संबोधित किया जा रहा था, इसलिए ये सहमति बनी India that is Bharat.
अरे तो उनके पास नंबर नहीं था ना, उनके पास नंबर नहीं था। अगर उनकी बात से सहमत होते तो फिर क्यों आता इंडिया?
Bharat जी
उनकी बात सहमत नहीं था कोई भी।
अच्छा कुलदीप जी देखिए, वो तो कोई नेता नहीं है ना, वो क्या जवाब देंगे इन बातों का, इसलिए मैं सिर्फ उनसे ही बात कर रहा हूं, आपकी बीच की
सौरभ जी उनकी बात से कोई सहमत नहीं था। जिनकी ये बात कर रहे हैं, डिबेट हुई थी, डिबेट तो हर चीज पे होती है,
नहीं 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 नहीं,
चर्चा में भी नहीं पड़ रहे हैं। ठीक
लेकिन जो कानून बनता है, जो नियम बनता है, बात उसकी होती है। डिबेट से क्या होता है?
ठीक, बोलिए ओम जी।
डिबेट तो बहुत होती है।
ठीक बात है, लेकिन वो क्यों नहीं, उस प्रोसीडिंग को एक बार समझना बहुत जरूरी है और उसको देखना बहुत जरूरी है। ये अलग बात है कि ठीक है उस समय India that is Bharat कहा तो यही गया ना, इंडिया जो वास्तव में भारत है, मूल भारत है, इसमें कोई संशय नहीं होना चाहिए।
मतलब आप कह रहे हैं कि संविधान निर्माताओं ने उस समय गलत किया। आपका कहना यह है कि संविधान निर्माताओं ने,
बिल्कुल
मैंने सारी बातें
चाहे उसे बाबा साहब अंबेडकर थे चाहे अन्य लोग थे,
भाई कुलदीप जी प्लीज ऐसे नहीं हो पाएगा, डॉक्टर ओम जी की आवाज आ जाए एक बार प्लीज।
नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल कहना नहीं है कुलदीप जी।
फिर आपका यह कहने का मतलब है, मतलब आप ये कहना चाहते हैं।
मैं इस समय आपको देख नहीं पा रहा हूं, लेकिन बिल्कुल ऐसा कहना नहीं है, कतई ऐसा कहना नहीं है। संविधान निर्माताओं ने जो किया उसके बाद उस पर लगातार संशोधन हुए हैं। आगे राजनीति क्या करती है वो अलग बात है, मैं तो केवल हिस्टोरिकल और एकेडमिक पर्सपेक्टिव में जो बात है वो रखने की कोशिश कर रहा हूं और बड़ी
सौरभ जी, मैं उपाध्याय जी से मेरा एक सवाल है।
ठीक है ठीक है, सापरा साहब बहुत शॉर्ट में बोलिएगा, आपका फिर जवाब भी लेना होगा,
ईमानदारी से कर रहा हूं। जी
सौरभ जी, मेरा एक सवाल है उपाध्याय जी के लिए।
बोलिए।
अरे मुझे बोलना है।
मैं पूछ लूं?
बोलिए, पूछिए सापरा जी।
हाँ देखिए saurav ji, इन्होंने अंग्रेजों की बात की, अंग्रेजों की मानसिकता की बात की, इन्होंने ये दर्शाना चाहा कि जो अंग्रेजों की मानसिकता है उससे हमको बाहर आना चाहिए। अब ये बता दें कि आज अंग्रेज तो बहुत सारी चीजें यहाँ पर छोड़ करके गए हैं ना। यहाँ पर आज जो इंग्लिश मीडियम स्कूल है क्या वो भी बंद कराओगे? क्या अंग्रेजी जो हम लोग बोलते हैं वो भी बंद हो जाएगी? ये तमाम सारी चीजें, फिर इस तरह के संशोधन आने वाले दिनों में क्या भारतीय जनता पार्टी को आप सजेस्ट करने वाले हो क्या?
ठीक है, जवाब बोलिए ओम जी।
तो ये जो अंग्रेजों का जो इतिहास और अंग्रेज जो यहाँ पर कुछ विरासत छोड़ करके गए हैं उसको अगर कंप्लीटली
जी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए
ऑलराइट सर, बोलने दीजिए जवाब, समय कम है।
रिजेक्ट करना तो फिर इससे शुरुआत करिए ना, आप सजेस्ट करिए फिर केंद्र सरकार को।
जी, मैं आपका प्रश्न समझ गया, मैं आपका प्रश्न समझ गया, आप मुझे बोलने दें। मैं केवल उस औपनिवेशिक मानसिकता से बाहर आने की बात कर रहा हूं जिसमें ये ब्रिटिश इंटेलेक्ट ने या यूरोपियन इंटेलेक्ट ने ये बताया कि आप कमतर हैं, आप ऐसे लोग हैं, आप क्रूर बर्बर जंगली लोग हैं, जो व्हाइट मैन्स बर्डन थ्योरी।
हाँ, अब डैमेज कंट्रोल कर रहे हैं, पहले आपने डैमेज करा, अब आप अपनी डैमेज कंट्रोल कर रहे हैं। यानी आप जो बात कह रहे हैं वो वही बात कह रहे हैं जो बीजेपी को सूट होती हो, जो केंद्र सरकार को सूट हो, आप उतनी बात करना चाहते हैं।
आप सुन तो लीजिए साहब जी। नहीं नहीं, देखिए, आप अगर खुले मन से नहीं, मैं वो बात कह रहा हूं जो मैं तथ्यों से, सुनिए ना, जो मैं प्राइमरी सोर्सेज से प्रमाणित कर सकता हूं, जो मैं उतना ही कह रहा हूं जितना मैं प्राइमरी सोर्सेज से प्रमाणित कर सकता हूं।
अब मैंने जो प्रश्न पूछा है उसका उत्तर आपके पास नहीं है। नहीं, तथ्य ठीक है, तथ्य ठीक है, जो मैं कह रहा हूं वो भी तथ्यों के आधार पर है।
मैं वेरीफिएबल
क्या इंग्लिश मीडियम स्कूल बंद करेंगे? कह दीजिए। क्या आप अंग्रेजी बोलना देश के अंदर बंद करेंगे?
कतई नहीं बंद करना चाहिए, भाषाएं 10 सीखनी चाहिए, बिल्कुल नहीं।
बोल दीजिए ना, फिर आप उस तरह से सुझाव दीजिए केंद्र सरकार को।
अरे साहब, हम तो आनो भद्रा क्रतो यंतु विश्वतः वाले लोग हैं, जहां से कुछ भी अच्छा मिले वो ले लें, जो
नहीं, आप पिक एंड चूज नहीं कर सकते, पिक एंड चूज हम नहीं करने देंगे आपको।
चलिए ठीक है
जहां
आपको अगर कोई
सर, समय मेरे पास
से कुछ शुभ मिले हम ले लें,
धोरण रखनी है,
इतना ही था,
बिल्कुल।
कोई विचार।
बहस में बहुत सारी बातें आ पाई। बहुत शुक्रिया प्रेम जी, सापरा साहब, ओम जी उपाध्याय, भदौरिया साहब, कुलदीप कुमार जी, आप तमाम लोग जुड़े हमारे साथ Kurukshetra में। आज बस इतने। अब देखिए इस बात पर आगे सरकार और कितना अभी बढ़ती है आगे। अभी तक तो जो कुछ है वो इतना ही है कि राष्ट्रपति ने अपने निमंत्रण पत्र पर लिखा है कि ये निमंत्रण पत्र भेजा जा रहा है भारत के राष्ट्रपति की तरफ से, प्रेसिडेंट ऑफ भारत की तरफ से, यानी अंग्रेजी में भी भारत, हिंदी में भी भारत। Kurukshetra में इतना ही।